हाय फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सबको ठीक ठाक है और इस मानसून के सीज़न में बहुत अच्छे तरीके से गार्डनिंग भी कर रहे हैं। तो आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत फॉलिएज प्लांट के बारे में बताऊंगी, जिसका नाम है dracaena. ये बहुत सारे वैरायटी में आते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर में, डिफरेंट डिफरेंट लीफ शेप में ये आते हैं, लेकिन हर एक प्लांट बहुत टॉल होता है। तो इसका ऐसे कोई मतलब स्पेशल केयर की इस प्लांट को ज़रूरत नहीं है। आप इसको पार्शियल सनलाइट में भी रख सकते हैं, इंडोर में भी रख सकते हैं। अगर इंडोर में रखते हैं तो बीच-बीच में आप इसको बाहर निकाल के पार्शियल सनलाइट में रखिएगा तो इसका ग्रोथ बहुत अच्छा होगा और लीफ का जो कलर है वो बहुत खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए, मैं एक तो एट इंच के पॉट में इसको लगाई हूँ और ये कितना लंबा हो गया। ये इसका एक ही चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है कि इसका पॉट में जो है वो आ, पानी नहीं जमना चाहिए। इसको जब भी आप लगाए वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए और पानी बहुत सोच समझ के इसको दीजिए, क्योंकि पानी जम जाने से इसका रूट रॉट होने का चांस रहता है। तो यही एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, बाकी कोई ऐसा कोई स्पेशल केयर इसके लिए ज़रूरत नहीं पड़ता। जैसे आप बाकी प्लांट में आप बीच बीच में लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं, वैसे अगर दीजिएगा तो इसका जो लीफ का कलर है ये बहुत खूबसूरत रहेगा और बहुत अच्छा ग्रोथ भी रहेगा। नहीं तो ऐसे कोई ख़ास चीज़ का ध्यान में इसको रखना नहीं है। और ये देखिए और एक वैरायटी है, इसका पत्ता जो है, इसका लीफ जो है एकदम पतला पतला होता है। ये पिंक और ग्रीन शेड में है, ये भी बहुत खूबसूरत है। ये तो मैंने लंबा सा प्लांट था, उससे उसका जो टॉप पोर्शन है उस उसको काट के मैंने ट्राई कर रही हूँ उससे नया प्लांट बनाने की। और ये देखिए, ये भी एक तो चौड़ा पत्ते वाला है, ये भी बहुत खूबसूरत है। आप ऐसा करके लंबा जो प्लांट होता है dracaena का, उसका टॉप पार्ट को आप काट के दूसरा प्लांट बना सकते हैं। उसको पानी में डाल के रख रख दीजिए तो कुछ दिन बाद उससे रूट निकल के आता है। फिर आप उसको एक तो जो पॉटिंग मिक्सचर होता है, वेल ड्रेन पॉटिंग मिक्सचर, वैसा करके आप उसको गमले में लगा सकते हैं रूट ग्रोथ होने के बाद। तो ऐसा करके एक प्लांट से आप बहुत सारा प्लांट बना सकते हैं। और ये मानसून के सीज़न तो बहुत ही अच्छा होता है ये सब काम करने के लिए। तो इसका ब्यूटीफुल लीफ के लिए बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसका टॉल साइज भी मुझे बहुत पसंद है। बहुत टॉल प्लांट होता है। बाकी प्लांट जो जितना सारा फॉलिएज प्लांट है उसमें से मुझे लगता है कि dracaena का जो हाइट है वो बहुत ही टॉल होता है। ये देखिए, ये सॉन्ग ऑफ इंडिया भी dracaena फैमिली से ही आता है। इसको मैंने अच्छा से प्रूनिंग किया और इसका स्टेम भी मैं काट के पानी के अंदर रखी हूँ, देखती हूँ इससे रूट ग्रोथ होता है कि नहीं, ताकि मैं और प्लांट बना सकूँ उससे। तो हमेशा रूट ग्रोथ होता है ऐसी बात नहीं है, बहुत बार स्टेम ख़राब भी हो जाता है, लेकिन हमेशा कोशिश करना चाहिए ताकि एक प्लांट से हम बहुत सारा प्लांट बना सकें। और ये मेरा गार्डनिंग अपडेट है आज का। मैंने जो एलामंडा शॉप प्लांट लगाया था, आपके साथ वीडियो भी शेयर किया मैंने, आ, लगाया नहीं था मैंने, इसको स्टेम कटिंग पानी में रखा था तो उससे रूट निकला है। तो अब इसको मैं एक ठो अच्छा से प्लांटर में उसको लगा लूँगी। तो आप भी ऐसे करके स्टेम से आप बहुत सारा प्लांट बना सकते हैं, फॉलिएज प्लांट। तो thank you for watching my video. अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए।